हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारा यूट्यूब चैनल Ghar Ki Rasoi and tips and blog में। तो फ्रेंड, आज हम लेकर आ गए हैं कच्चे चावल के आटे से बनने वाले हेल्दी एंड टेस्टी नाश्ता की रेसिपी फ्रेंड, जो कि एकदम एक छोटा चम्मच तेल में बनाकर तैयार करेंगे नाश्ता को। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है फ्रेंड, प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच करें। अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक और प्यारा सा कमेंट करना ना भूलें। अगर चैनल में नए आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट ज़रूर करें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि कोई भी नया वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए फ्रेंड, नाश्ता कैसे बनाते हैं देख लेते हैं। तो फ्रेंड, एक कटोरी चावल के आटे को अच्छी तरह से छान कर ले लिए हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इधर कढ़ाई में हम जिस कटोरी से हम चावल के आटा लिए थे उसी कटोरी से दो कटोरी पानी डाले हैं। पानी को अच्छी तरह से गर्म होने देंगे। तो फ्रेंड, ध्यान रखना है जिस कटोरी से आप आटा ले रहे हैं उसी से डबल पानी लेना है। और एक चम्मच ऑयल डालेंगे नाश्ता को क्रिस्पी और नरम बनाने के लिए। वन टीस्पून अजवाइन डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। पानी को अच्छी तरह से गर्म होने देंगे फ्रेंड। साथ साथ वन टीस्पून सफ़ेद तिल भी डालेंगे फ्रेंड। सफ़ेद तिल डालने से नाश्ते खाने में एकदम डिलीशियस लगता है और देखने में भी। तो अगर आपके पास सफ़ेद तिल है तो ज़रूर डालें, अगर नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं। तो वन टीस्पून चिल्ली फ्लेक्स डालेंगे फ्रेंड। तो आप देख सकते हैं पानी में उबाल आने लग गया है, हल्का हल्का पानी गर्म होने लगा है फ्रेंड। तो पानी में अच्छी तरह से उबाल आ गया है। तो अब हम थोड़ा थोड़ा आटा डालेंगे और एक हाथ से मिलाते जाएंगे इस तरीके से। गैस के फ्लेम को एकदम लो कर देंगे फ्रेंड। तो हम सारे आटे को डाल दिए हैं। उसके बाद लो फ्लेम में चलाते हुए आटे को अच्छी तरह से डो फॉर्म में आने तक पकाएंगे। ध्यान रहे फ्रेंड, गैस के फ्लेम को एकदम लो रखना है। लो फ्लेम में ही आटा को पकाना है अच्छी तरह से। तो फ्रेंड, डो अच्छी तरह से पक गया है, आप देख सकते हैं। डो को पकाने में टोटल तीन से चार मिनट का समय लग गया है। तो अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर दिए हैं। उसके बाद निकाल कर दूसरे बर्तन में रख कर ढककर दस मिनट रेस्ट के लिए छोड़ दिए हैं फ्रेंड। जब तक उधर डो रेस्ट हो रहा है तब तक हम इधर उसका स्टफिंग तैयार कर लेते हैं, क्योंकि हम स्टफिंग भरकर बनाने वाले हैं फ्रेंड। तो दो उबला हुआ आलू लिए हैं। आलू को हम पहले से उबाल कर ठंडा कर लिए थे, तो उसको इस तरीके से कद्दूकस कर लेना है फ्रेंड। आप इसे हाथ से भी मैश कर सकते हैं या पोटैटो मैशर से, लेकिन ध्यान रहे फ्रेंड, इसमें बिल्कुल भी गांठें नहीं होना चाहिए, एकदम अच्छी तरह से मैश हो जाना चाहिए। तो आलू को ठंडा करके कद्दूकस करने से फ्रेंड आसानी से कद्दूकस हो जाता है। तो मैं कद्दूकस कर ली हूँ आलू को। तो अब हम इसमें कुछ मसाला ऐड करेंगे। तो एक चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर डालेंगे, वन टीस्पून अमचूर पाउडर डालेंगे, इससे चटपटा टेस्ट आएगा नाश्ता में। हाफ टी स्पून सफ़ेद नमक डालेंगे, हाफ टी स्पून लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे, वन टीस्पून चाट मसाला डालेंगे, एक चम्मच हरा धनिया डालेंगे, एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। अब हम सबको अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो फ्रेंड, इसमें हम हाफ टी स्पून काला नमक भी ऐड किए हैं फ्रेंड, वीडियो स्किप हो गया है, तो आप काला नमक इस स्टफिंग में ज़रूर डालिएगा, इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो अच्छी तरह से हाथों की सहायता से सभी सामग्री को मिला लेंगे। तो फ्रेंड, सभी सामग्री को आलू के साथ मिला लिए हैं। इधर डो को भी रेस्ट किए हुए 10 से 15 मिनट हो गया है, थोड़ा ठंडा हो गया है डो। तो हम हल्का सा ऑयल लगाएंगे हाथ में और मसल मसल कर चिकना कर लेंगे। फ्रेंड, अभी भी अच्छे से ठंडे नहीं हुए हैं, हाथ जल रहे हैं। तो फ्रेंड, हम मसलते हुए चिकना कर लिए हैं डो को। तो आप देख सकते हैं डो हमारा परफेक्ट तैयार हो गया है। तो इसी तरह का डो चाहिए फ्रेंड। तो हम जिस बर्तन में हम स्टीम करेंगे नाश्ता को, उसमें हम पहले से ऑयल ग्रीस करके रख लेते हैं। ऑयल से ग्रीस कर देते हैं इस तरीके से। छन्नी वाले कोई भी बर्तन हो आप उसमें स्टीम कर सकते हैं फ्रेंड।
तो चलिए अब हम थोड़ा थोड़ा डो लेंगे। इस तरीके से गोल गोल हाथों की सहायता से गड्ढा करते हुए इस तरीके से बना लेना है। जिस तरीके से आलू के पराठे वगैरह बनाते हैं फ्रेंड, उसके बाद एक चम्मच स्टफिंग भरेंगे। उसके बाद हाथों की सहायता से दबाते हुए फोल्ड कर देंगे। हल्का सा दबा देंगे, टिक्की के शेप में आ जाएगा। तो फ्रेंड, इसे आप ऑयल में फ्राई करके भी बना सकते हैं, लेकिन मैं स्टीम करूँगी क्योंकि हम हेल्दी नाश्ता बना रहे हैं, एकदम कम ऑयल में बनाकर तैयार करेंगे, सिर्फ एक छोटा चम्मच तेल में। इस वजह से मैं स्टीम कर रही हूँ फ्रेंड। आप चाहे तो इसे ऑयल में फ्राई भी कर सकते हैं। ये नाश्ता हेल्दी के साथ साथ चटपटा और टेस्टी भी है फ्रेंड। सभी को पसंद आएगा यह नाश्ता। आप बच्चे का टिफ़िन या हस्बैंड का ऑफिस कहीं भी बनाकर दे सकते हैं। आप इसे सफ़र में भी बनाकर ले जा सकते हैं फ्रेंड। ये बहुत ही चटपटा है, इसमें आपको कोई सब्जी का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। आप चटनी वगैरह के साथ खा सकते हैं या टमाटो सॉस के साथ या चाय के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो हम इतना सारा बना लिए हैं, इतना ही हमारे छन्नी में स्पेस है। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। तो इधर हम स्टीम करने के लिए कुकर में हम एक से डेढ़ गिलास के करीब पानी डाल दिए थे। पानी को उबाल आने के बाद हम छन्नी रख दिए हैं छन्नी वाला बर्तन में। उसके बाद ढककर 10 से 15 मिनट लो टू मीडियम फ्लेम में स्टीम होने दिए हैं फ्रेंड। तो आप देख सकते हैं नाश्ता फूले फूले बनकर तैयार हुआ है, स्टीम हो गया है, तो उसको ठंडा होने दिए हैं फ्रेंड। इधर कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दिए थे। एक चम्मच सरसों का तेल डालेंगे क्योंकि हम इसमें तड़का लगाएंगे फ्रेंड। आप इस नाश्ते को ऐसे भी खा सकते हैं। तो फ्रेंड, तेल गरम होने के बाद एक चम्मच सफ़ेद तिल, एक चम्मच सरसों का दाना और आठ दस कढ़ी पत्ता डाले हैं। उसके बाद हम नाश्ते को डाल देंगे फ्रेंड। तो फ्रेंड, हम नाश्ता को जो निकाले थे, वीडियो स्किप हो गया है, नहीं दिखा पाई हूँ फ्रेंड। तो फ्रेंड ध्यान रहे, ठंडा होने के बाद ही नाश्ते को निकालिएगा, नहीं तो वो आपस में चिपक जाते हैं। अगर गरम गरम में ही निकालिएगा तो टूट टूट जाएंगे नाश्ते। तो एक मिनट सिकने के बाद उसको पलट दिए हैं इस तरीके से।
तो फ्रेंड, इस तरीके से तड़का लगा लेने से एकदम क्रंची ऊपर से क्रिस्पी और टेस्टी हो जाता है नाश्ता, सुनहरा टेस्ट आता है इसका। तो आप इस तरीके से हल्का सा तड़का ज़रूर लगा लीजिएगा फ्रेंड। आप चाहे तो बिना तड़के के भी खा सकते हैं स्टीम होने के बाद निकाल कर, क्योंकि उसके अंदर चटपटा स्टफिंग भरा हुआ है। तो अलटते पलटते हुए एक से दो मिनट तक नाश्ते को फ्राई कर लेना है। वाह, आप देख सकते हैं कितना यमी डिलीशियस, सिर्फ एक छोटा चम्मच तेल में नाश्ता बनकर तैयार हो गया है फ्रेंड। कच्चे चावल के आटे का यमी टेस्टी नाश्ता। तो उम्मीद करेंगे फ्रेंड कि आपको ये नाश्ता की रेसिपी पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो अपने फैमिली मेम्बर और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। तो फ्रेंड, हम आपको एक नाश्ता तोड़कर दिखाते हैं। आप देख सकते हैं कितना नरम है, कितना सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है, एकदम चटपटा डिलीशियस। तो फ्रेंड, मैं सुबह सुबह में बनाई हूँ, तो सुबह सुबह में भाग दौड़ हो जाता है फ्रेंड, रोज़ रोज़ का टेंशन हो जाता है कि क्या बनाऊँ नहीं बनाऊँ बच्चे के टिफ़िन के लिए। तो आप इस तरीके से इस नाश्ते को बना सकते हैं, बच्चे बहुत खुश होकर खाएंगे, साथ में हेल्दी भी है और ये चावल का आटे का है फ्रेंड। तो उम्मीद करेंगे कि आपको ये रेसिपी पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो अपने फैमिली मेम्बर और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching. मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।